हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे ट्रेन वाले न्यूमेरिकल्स या ऐसे क्वेश्चंस जिसमें एक ऑब्जेक्ट से कई ऑब्जेक्ट जुड़े होते हैं। यहाँ आपके पास एक ट्रेन, टॉय ट्रेन दिख रही होगी, इसमें हमारे पास ये इंजन है और कुछ कोच लगे हुए हैं, coach one, coach two, coach three और कोच फोर। अब अगर हम यहाँ इस इंजन को ऑन करते हैं तो हम पाएँगे कि हमारे पास ये ट्रेन रन कर रही है। अब जब ट्रेन रन कर रही है तो क्यों कर रही है? क्योंकि इंजन ने क्या किया हुआ है, कुछ फोर्स अप्लाइड किया हुआ है बाकी कोचेस पर। लेकिन सवाल ये उठता है, क्या जितना फोर्स ये इंजन इस कोच पर लगा रहा है, क्या उतना ही फोर्स ये पहला कोच दूसरे पर, दूसरा कोच तीसरे पर और तीसरा कोच चौथे पर, क्या इतना ही फोर्स ये सारे ऑब्जेक्ट लगाते हैं? तो इस वीडियो में हम इसी टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की ट्रिक सीखेंगे। तो सबसे पहले हम बिल्कुल छोटे से शुरुआत करते हैं जिसमें हमारे पास चार या पाँच ऑब्जेक्ट नहीं, केवल दो ऑब्जेक्ट हैं। अब हमने माना कि इन दो ऑब्जेक्ट को हमने किसी रस्सी की हेल्प से बाँध के रखा हुआ है एक टेबल पर। अब हम पहले ऑब्जेक्ट का मास मानते हैं एम वन, दूसरे का मानते हैं एम टू। अब इसको हम पुल करते हैं किसी एक साइड से, जैसे कि हमने यहाँ किया हुआ था, हमारे पास एक कई ऑब्जेक्ट थे तो हमने माना कि पहला ऑब्जेक्ट केवल ये है और दूसरा ऑब्जेक्ट पूरा ये मिलाकर एक ऑब्जेक्ट है। तो इसको हम एक रस्सी की हेल्प से बांधे हुए हैं और इसको खींच रहे हैं। अब यहाँ बात ध्यान रखने वाली ये है कि आप कहाँ से फोर्स लगा रहे हैं, या तो आप इस साइड से फोर्स लगा रहे हो या तो आप इस साइड से फोर्स लगा रहे हो। ये भी नोटिसेबल पॉइंट है हमारे पास, ठीक है। तो अभी हम मान रहे हैं हमने यहाँ से एम टू साइड से ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाया एफ, ठीक है। तो फिर से हम देखेंगे तो हमारे पास इसमें क्या आ रही है, टेंशन, इसमें टेंशन आ रही है, ये इधर जा रहा है, ये टेंशन इस साइड जा रही है। तो दैट मीन्स सबसे पहली बात कौन फेवरेबल होगा, कौन लीड करेगा, ये लीड करेगा, क्योंकि ये ज्यादा है, इस साइड खिसक रही है। तो क्या लिखेंगे, F minus T equal to M two into A. तो हमने इसको क्या लिखा, F minus T equal to M two into A. यहाँ देखें तो यहाँ केवल क्या लग रहा है, टी। इस साइड फ्रिक्शन को हम फ्रिक्शन लेस मान के चल रहे हैं तो कंसीडर नहीं कर रहे हैं, तो क्या लिखेंगे, कुछ नहीं, तो T equal to M one into A. तो यहाँ हमारे पास क्या आएगा, T equal to M one into A. तो ये पहले ऑब्जेक्ट के लिए और ये दूसरे ऑब्जेक्ट के लिए, दोनों इक्वेशन को ऐड कर दें तो हम देखेंगे हमारे पास T equal to M one A है, इसको हमने टी की जगह रख दिया, ऐड करने की जरूरत ही नहीं पड़ी यहाँ, हमने टी को टी की जगह एम वन ए रख दिया, तो F minus M one A equal to M two A, तो F equal to M one A plus M two A, A common लिया तो M one plus M two into A, या ए इक्वल टू आ गया हमारे पास F upon M one plus M two.
तो मतलब कि हमारे क्वेश्चन में अगर दो ऑब्जेक्ट थे तो एक्सेलरेशन कैसे निकालेंगे, टोटल एक्सटर्नल फोर्स कितना है और टोटल मास कितना है उस हिसाब से, ठीक है। अब बात करते हैं TENSION। TENSION मतलब कि इधर फोर्स कितना होगा, ये इसको कितना फोर्स से खींच रहा है। तो हमने देखा था टी इक्वल टू क्या है, M one into A, A already आप निकाल चुके हैं, तो क्या आ जाएगा T equal to M one into F upon M one plus M two. मतलब कि अगर यहाँ फोर्स लग रहा है टोटल एफ, तो यहाँ फोर्स एफ नहीं लगेगा, यहाँ फोर्स कितना लगेगा, M one upon M one plus M two into F. मतलब कि टोटल फोर्स का ये मास अपॉन टोटल मास, ये मास अपॉन टोटल मास ये लगेगा, ठीक है। अब अगर हम इस साइड से खींचते इसको, इस साइड से खींचते तो फोर्स क्या लगता है, यहाँ इधर फोर्स लगता M two into F upon M one plus M two, मतलब कि ये mass upon total mass into जितना एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है वो। तो ध्यान रखना है कि फोर्स कहाँ लग रहा है उस पर भी ध्यान क्वेश्चन करते हैं। अब हमारे पास एक NUMERICAL है, ये हमारा एनसीईआरटी एक्सरसाइज सॉल्यूशन भी है 4.15। Two bodies of masses 10 kg and 20 kg respectively kept on a smooth horizontal surface are tied to the ends of a light string. A horizontal force of 600 Newton is applied to a first A object and then second B object along the direction of string. What is the tension in the string in each case? मतलब कि हमारे पास यहाँ हम इसको डायग्रामेटिकली देख लेते हैं, दो ऑब्जेक्ट हैं, ऑब्जेक्ट वन ऑब्जेक्ट टू। तो हमारे पास फोर्स जो लग रहा है वो कहाँ लग रहा है, अगर पहली बार यहाँ लगाएँ, हमने पहले को माना है टेन के जी, दूसरे को माना है ट्वेंटी के जी, ठीक है। तो एक बार हम फोर्स यहाँ से लगाएँगे और एक बार फोर्स हम यहाँ से लगाएँगे, तो हमें वही देखना है कि जब यहाँ से लगाएँगे तो कितना होगा, यहाँ से लगाएँगे तो कितना होगा। तो निकालना क्या है, ये वाली TENSION। तो TENSION का फॉर्मूला क्या आया था हमारा, जब हमने एम टू पे फोर्स लगाया था TENSION आया था M one into F upon M one plus M two, और जब हम एम वन पर फोर्स लगाएँगे तो क्या आएगा, M two into F upon M one plus M two. तो बस यही हमें यहाँ, यहाँ करना है। तो T equal to M two, M one हमने यहाँ लेके रखा हुआ है किसको, टेन के जी को, एम टू लेके रखा हुआ है ट्वेंटी के जी को। तो हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, twenty into six hundred upon ten plus twenty, four hundred. यहाँ करेंगे तो ten into six hundred upon ten plus twenty equal to two hundred, मतलब कि एक साइड से फोर हंड्रेड न्यूटन और एक साइड से टू हंड्रेड न्यूटन फोर्स लगेगा। कब, जब ट्वेंटी के जी पर फोर्स लगाएँगे तो टू हंड्रेड न्यूटन हमारा, अ, TENSION आएगा, और जब एम वन पर फोर्स लगाएँगे तो फोर हंड्रेड न्यूटन TENSION आएगा। मतलब कि यहाँ फोर्स लगाना और यहाँ फोर्स लगाने से भी अंतर होता है।
आप अगर फॉर्मूला याद नहीं है तो आप उसको बिल्कुल वैसे ही कर सकते हैं जैसे हमने भी डेरिवेशन में किया था, सेम वैसे ही आप कर सकते हैं, आ जाएगा आपका आंसर। अब इसी को और आगे बढ़ाते हैं। अभी हमने दो ऑब्जेक्ट लिए थे, अब हम तीन ऑब्जेक्ट लेते हैं। तीन ऑब्जेक्ट मतलब वही जो हमने ट्रेन का केस लिया था, ये हमारा ट्रेन वाला केस आ चुका है। ट्रेन वाले केस में हमारे पास तीन ऑब्जेक्ट हैं, M one, M two, M three. यहाँ हम फोर्स एम वन पे लगा रहे हैं और हमें कैसे इनका आंसर आएगा वो देखेंगे। तो अब अगर यहाँ एफ लग रहा है तो इन दोनों के बीच में कितना लग रहा होगा, एफ वन। कैसे ये इस पे फोर्स लगा रहा होगा एफ वन एक्शन, तो ये क्या होगा, रिएक्शन एफ वन। अगर हम रस्सी लेते तो क्या लेते, tension T one T one ले लेते। फिर ऐसे ये इसको धक्का दे रहा होगा फोर्स एफ टू से, तो इसका रिएक्शन फोर्स क्या लग रहा होगा, एफ टू। ठीक है, अब सबसे पहले पहले ऑब्जेक्ट की बात करें, एम वन की बात करें, तो इधर पे कौन सा लग रहा है, एफ, और ये क्या लग रहा है, एफ वन। तो क्या लिखेंगे, F minus F one equal to M one into A. इसकी बात करें तो इस पर कौन सा लग रहा है, इस साइड एफ वन, इस साइड कौन सा लग रहा है, एफ टू, इस साइड एफ वन, इस साइड एफ टू। तो क्या लिखेंगे, F one minus F two equal to M two into A. इस पे साइड कौन सा लग रहा है, एफ टू, और इस साइड कोई फोर्स लग रहा है, कोई फोर्स ही नहीं लग रहा, तो F two equal to M three into A. बस अब हम तीनों को ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ से एफ वन से एफ वन कैंसिल हो जाएगा, एफ टू से एफ टू कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, F equal to this one, A common, तो A equal to F upon M one plus M two plus M three. ये हमेशा आएगा, मतलब जितने भी आपके ऑब्जेक्ट्स के मास होंगे उनका सम करिए, टोटल फोर्स लगाइए, तो A equal to F upon M आएगा। ठीक है, लेकिन अब फिर से वही बात, एफ वन कितना होगा, एफ टू कितना होगा वो देखना है, तो एफ टू इक्वल टू कितना है, एम थ्री इंटू ए। तो एम थ्री हमारे पास एम थ्री है और ए ये है, तो कितना आ जाएगा, M three into F upon M one plus M two plus M three. फिर से देखो ये वाला फोर्स लगा रहे हैं तो केवल कौन सा मास लेंगे, ये वाला मास लेंगे और अपॉन में टोटल मास। अब जब ये वाला फोर्स लगाएंगे तो कौन सा आएगा, ये मास अपॉन में टोटल मास। ठीक है, तो यहाँ देखें हम, तो यहाँ हमने एफ टू कितना आया हमारा, केवल एम थ्री इंटू एफ और अपॉन टोटल मास। ऐसे ही जब हमने इक्वेशन वन और फोर का यूज किया और एफ वन निकाला, मतलब कि ये निकाला, तो देखिए जब हमने निकाला तो आंसर वही आया, क्या, M two plus M three into F upon M one plus M two into F M three. अब इस क्वेश्चन से आपको ये ट्रेन वाला क्वेश्चन समझना है, कैसे, ये देखिए, अगर हम यहां से फोर्स की लगा रहे हैं, इंजन यहां जा रहा है तो ये पूरा फोर्स लगा रहा है, तो यहां जो फोर्स आ रहा है वो कितना लग रहा होगा, टोटल, मतलब टोटल एफ ही लग रहा होगा यहां से। ठीक है, और उसमें कैसे आएगा हमारे पास, टोटल मास आ जाएगा, जैसे एफ क्या है, F equal to M into A है। ठीक है, लेकिन जब हम यहां फोर्स की बात करेंगे, पहला वाला दूसरे को कितना खींचेगा, तो क्या करेंगे आप, इसका मास प्लस इसका मास प्लस इसका mass into total F upon टोटल मास। ऐसे ही जब हम इसकी बात करेंगे, इन दोनों के बीच में कितना लग रहा होगा, तो इसका मास प्लस इसका मास अपॉन टोटल मास और M one plus M two. और जब इसकी बात करेंगे तो क्या आएगा, इसका mass upon total mass into external force. तो मतलब कि इस तरीके से हम देख सकते हैं कि एक ट्रेन जब हम खींचते हैं तो उसमें भी हर एक कोच जो होता है दूसरे कोच पर एक सा फोर्स नहीं लगाता, अलग-अलग फोर्स लगाते हैं। अब अगर इसी में हम आपको NUMERICAL वैल्यू दे दें कि एक कोच का मास 200 केजी है और सॉरी 2000 केजी है और इंजन का मास 8000 केजी है, और हम उसको तरीके से NUMERICAL भी इसको बना सकते हैं। अब यहाँ देखते हैं हमारे पास तीन ऑब्जेक्ट हैं, 2 केजी, 3 केजी और 4 केजी। अब ये हमारे पास फ्लोर पे रखे हुए हैं, हमें यहाँ फाइंड क्या करना है, एफ वन एफ टू, जबकि हमें एफ और, सॉरी हमारे पास एक्सटर्नल फोर्स भी फाइंड करना है, एफ वन भी फाइंड करना है और एफ टू भी फाइंड करना है, हमें और कुछ नहीं दिया है। लेकिन दिया क्या है हमारे लिए, हमारे पास दिया हुआ है एक्सेलरेशन, कॉमन एक्सेलरेशन कितना दिया हुआ है, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करें यहाँ, तो ये क्या आएगा, F minus F one equal to M one into A. तो एम वन की वैल्यू कितनी दी है हमारे क्वेश्चन में, 2 के जी, ए की वैल्यू कितनी दी है, 2, तो टू टू ज़ा फोर। तो हमारे पास पहली इक्वेशन आ गई F minus F one equal to four. यहाँ देखें तो यहाँ भी बिल्कुल ऐसे ही चलेगा, F one minus F two equal to M two into A, और एम टू की वैल्यू कितनी है, 3, तो थ्री टू जा सिक्स। एक इक्वेशन ये आ गई। और फिर यहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं हो रही है, एफ टू इक्वल टू कितना आ जाएगा, M three into A, M three की वैल्यू कितनी है, फोर, फोर टू जा एट, तो एफ टू तो डायरेक्ट ही आ गया एट न्यूटन, ये तो निकालना ही नहीं पड़ा। एफ टू कितना आ गया, एट न्यूटन। अब इसको यहाँ रख दो, एफ टू आ गया, इक्वेशन टू में रख दो, इधर जाएगा सिक्स प्लस एट फोर्टीन, तो एफ वन कितना आ गया, फोर्टीन न्यूटन आ गया। अब आपके पास एफ वन आ गया है तो एफ वन यहाँ रख दो, तो एफ कितना आ जाएगा, fourteen plus four eighteen newton. मतलब इस क्वेश्चन में जो एक्सटर्नल फोर्स लगा वो कितना हो रहा होगा हमारा, एटीन न्यूटन का फोर्स लग रहा होगा। अब थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस। अभी हम जो भी पुलिंग कर रहे थे एक रस्सी से कर रहे थे, जो रस्सी हम यूज करते हैं उसको हम मास लेस मान के चल रहे थे, लेकिन अगर हम बोलें कि अगर हम जिस चीज को खींचे वो रस्सी भी बहुत भारी है, चेन है लोहे से बनी, वो भी उसका वजन है, उसका भी कुछ मास है, तो उससे क्या असर पड़ेगा TENSION में, तो वो देखते हैं। हमने माना कि हमारे पास एक चेन है जिसमें मास यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब कि अगर उसकी लेंथ एल है और टोटल मास एम टू है तो हर एक पॉइंट पर उसका मास कितना है, एम टू अपॉन एल, जिससे हम इसको फोर्स से खींच रहे हैं एफ फोर से, किस ऑब्जेक्ट को, एम वन ऑब्जेक्ट को। तब हम देखेंगे हमारे पास जो टोटल एफ होगा वो भी क्या होगा, ऑब्जेक्ट का मास प्लस रस्सी या चेन का मास इंटू एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन फिर क्या आ जाएगा? Total force upon total mass. चाहे ऑब्जेक्ट की बात करें चाहे रस्सी की, अगर हम यहाँ दो ऑब्जेक्ट लेते तो वही हो जाता है M one plus M two plus रस्सी का मास एम थ्री। अब TENSION की बात करनी है हमें इस क्वेश्चन में at the mid point of string, मतलब कि इस पॉइंट पर हमें क्या निकालनी है? TENSION। तो इस पॉइंट पर मतलब कि हमारे पास इसका आधा मास तो आएगा ही आएगा, है ना। तो अगर टोटल रस्सी का मास है एम टू, तो आधी रस्सी का मास कितना हो जाएगा? एम टू बाई टू, और इसका मास कितना है? एम वन। तो यहाँ से हम बात करेंगे टोटल TENSION कितनी आ जाएगी, एम वन का मास प्लस आधा एम टू का मास इंटू एक्सेलरेशन। और एक्सेलरेशन की वैल्यू हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, कितनी आई थी? F upon M one plus M two. उसको सॉल्व एक्सेलरेशन वैल्यू रख देंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, M one plus M one M two by two into F upon M one plus M two.